मैं सर्थ दिपक कुमा मौर्या, I am a student of Central Institute of Fire Management कानपूर और मेरे साथ है मेरे फ्रेंट रभी शिना, जो कि हम लोग आप लोग को बताएंगे safety क्या है, safety किस चीज़ दे करते हैं हम लोग, safety हम जानवाल हम परिया मरड की सुच्चा करते हैं, तो चार की सुच्चा पीवी पहन के करते हैं, जैसा कि आप लोग को पता होगा, पीवी मतलब personal protective equipment, स्वर्ण की सुच्चा करने के लिए, जो हम कहते हैं, यर्ग पहनते हैं, पेहनते हैं उसे पीवी कहते हैं, इन पिपी रिक्योमेंट में से एक आता है सेम्टी हार्नेस जो कि हम उचाई पर जो वर करते हैं जैसे कि कावर पे चड़ रहा है किसी बड़े कंटेनर में चड़ रहा है या किसी बड़े टैंक पे चड़ रहा है आप इसको असानी से पहन सकते हैं इसको कहते हैं पहनने के लिए एक हाथ इसमें डालेए और दूसरा हाथ इसमें डालेए और कहते हैं यह जो चैस्ट इस्ट्रिप है इसका इसको कहते हैं लॉक कर लिए इसके जो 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 ज कि दूसरा जल्द भी निकाल लिए सके थायमें से यहां पे लोग कर देते हैं इसके लोग करने का सिश्टम यह है यह जो होता है इसके पीच में ऐशसे करके डालेगे और इसको सीधा रटीजिए अब यहां से लोग होगा है यहां से निकले रखी अभी और इसके है आजयर होगी से निरा थैंशल में पुर्च कुर्मच है इसको लेंड यार्ड करते हैं और इसको कहते हैं कंडकर एक हमकी तो Τावस कलते हैं तो एक कनेक्टर इसको बोलते हैं कनेक्टर इसको बोलते हैं सोल्डर स्क्रिप इसको बोलते हैं चैस्ट स्क्रिप और इसको कहते हैं लाग स्क्रिप यह इसका कनेक्टर है और इसकी पूरी रस्ती है इसको कहते हैं याड जब हम कहीं टावर पे चड़ते हैं तो जो एक कनेक् एक नीचे को लगाए फिर आप उपर लगाए जब आप थोड़ा उपर चले जाए तो इसको एक को निकाले फिर उपर लगाए इसमें से एक कनेक्टर हर्टें लगा ही रहता है यह डबल लैंग्याड हार्नेस है और इसके पीछ आप देख रहांगे इसको गरते हैं डीरी जो यह डीरिंग आप पकड़ेंगे तो जब दीरिंग पकड़ेंगे तो असली बिल्कुल सर्ट नुवा हो जाएगा ताकि आप आसानी से पहन सकते हैं और इसको इसके खायते क्या क्या है जब आप किसी कावर पर चड़ते हैं तो नार्मली आप ऐसी चड़ेंगे बाइचान स सब्छ पहने से पहले क्या-क्या साधरक्या थेखनी चाहिए पहले तो देख ले में इस स्क्रिप कहीं से कटी कि होनी चाहिए। फ computers in हुआ और ये गष्वेसशस्ट रिक्टक्र है वो सईने आट की नहीं है यह डिक्ष्व से लोग की नहीं हो ने जरूआइ c यह कई गल्द नहीं गई है, एक बेकार तो नहीं होगी है, यह ज़रूर ध्यान चलिए, थैंक यू